आपको मालूम है कि प्रकाश यह एक ऊर्जा का प्रकार है। प्रकाश के बिना पूरा जगत अंधकार में डूब जाएगा। प्रकाश के बारे में अधिक जानकारी लेने के लिए हम कुछ प्रयोग करेंगे। प्रकाश कागज और टेढ़ी मेढ़ी नलिका में सीधी रेखा में यात्रा करता है। चलिए अब हम एक गत्ता लेंगे, उस पर दो आड़ी रेखाएं बनाएंगे और एक खड़ी रेखा निकालेंगे। पुष्पिन की मदद से हम इन रेखाओं के छेदन बिंदु पर एक छोटा सा छेद बनाएंगे। इस इरेजर का इस्तेमाल करेंगे और यह मुड़ा हुआ टुकड़ा इससे चिपका देंगे। इसके कारण छेद वाली बाजू सीधी तरह से खड़ी रहेगी। मोबाइल का फ्लैशलाइट इस्तेमाल करेंगे। हम पहले इरेजर को प्रकाश के स्रोत के सामने रखेंगे। हम इस छोटे छेद से प्रकाश देख सकते हैं। अब यहाँ हम दूसरा इरेजर रखेंगे। क्या आप इस छेद से फ्लैश का प्रकाश देख सकते हैं? अब यहाँ दूसरा इरेजर रखेंगे। इस छिद्र से फ्लैश का प्रकाश देख सकते हैं? नहीं। हमें थोड़ा समायोजन अर्थात हमें उसे थोड़ा ठीक-ठाक करना पड़ेगा। जब तक हम छेद से प्रकाश नहीं देख पाते तब तक इरेजर को हिलाते रहेंगे, उसकी जगह बदलते रहेंगे। तीसरी बार क्या हुआ? हमें यही प्रक्रिया फिर से दोहरानी पड़ेगी। हमने जाना कि यदि सारे छेद एक सीधी रेखा में हो तभी हम प्रकाश देख सकते हैं। सारे छेद एक सीधी रेखा में हैं या नहीं, ये जांचने के लिए हम ग्राफ पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि हमने बीच वाले इरेजर को थोड़ा ऊपर उठाया तो क्या होगा? क्या हम प्रकाश देख पाएंगे? नहीं। ये महत्वपूर्ण है कि सभी छिद्र एक ही प्रतल पर होने चाहिए, तभी प्रकाश दूसरी ओर से भी देखा जा सकता है। इस क्रिया द्वारा हम कह सकते हैं कि प्रकाश सीधी रेखा में यात्रा करता है। कागज के स्थान पर हम वक्र नलिका लेंगे।
हम इसे इस प्रकार से गत्तों से जोड़ लेंगे। जब हम इसे मोड़ देंगे तब क्या हम प्रकाश देख पाएँगे? नहीं, क्योंकि नलिका सीधी रेशा में नहीं है। अन्य तरंगों से प्रकाश की तरंगें काफ़ी अधिक गति से यात्रा करती हैं। क्रिकेट मैच देखते समय प्रथम बैट से गेंद पर बैठा प्रहार दिखाई पड़ता है, बाद में उसकी आवाज़ आती है। प्रकाश विश्व की सबसे तेज गति वाला माध्यम अर्थात स्रोत है। प्रकाश इतनी गति से यात्रा करता है कि एक सेकंड में पृथ्वी के चारों ओर सात बार परिक्रमा कर पाता है। इस कंचे को यदि हमने ढलान पर रख दिया तो क्या होगा? वह सीधी रेशा में नीचे की ओर लुढ़केगा। यदि हमने लकड़ी के इस खंड को उसके रास्ते में रखा तो क्या होगा? खंड से टकराने के बाद कंचा अपना मार्ग बदल देगा। जब प्रकाश के तिरछे किरण आईने पर टकराते हैं, तब वे तिरछे किरण लकड़ी के खंड से उछलने वाले कंचे के समान वापस आ जाते हैं। इसे ही परावर्तन कहते हैं। जब प्रकाश परावर्तित होता है, तब वह दिशा बदलता है। अलग-अलग पृष्ठभाग से प्रकाश अलग-अलग पद्धति से परावर्तित होता है। जब प्रकाश के किरण किसी खुरदरे पृष्ठभाग से टकराते हैं, तब कुछ प्रकाश पृष्ठभाग द्वारा सोख लिया जाता है। कुछ प्रकाश की किरणें अलग-अलग कोणों से उछलती हैं। इस कारण पृष्ठभाग निस्तेज दिखाई देता है। जब प्रकाश की किरणें चिकने या समतल पृष्ठभाग से टकराती हैं, तब सभी किरणें परावर्तित हो जाती हैं। प्रकाश की ये किरणें एक ही दिशा में परावर्तित होती हैं। जब हम आईने में देखते हैं, तब इसी कारण हम अपना प्रतिबिंब देख पाते हैं। जब तक पानी का पृष्ठभाग समतल अर्थात चिकना होता है, तब तक प्रकाश योग्य तरीके से परावर्तित होता है, जिसके कारण हम स्पष्ट प्रतिबिंब देख पाते हैं। पर जब हम पत्थर फेंक कर पानी को विचलित करें, तब प्रकाश सभी दिशाओं से परावर्तित होता है, जिसके कारण प्रतिमा स्पष्टता से नहीं दिखाई देती। इस क्रियाकलाप द्वारा हम ये जानेंगे कि प्रकाश कैसे परावर्तित होता है। इस काले कागज में हम एक चतुष्कोण अर्थात चौकोर नलिका बना लेंगे। हम प्रकाश स्रोत के लिए फोन के फ्लैशलाइट का इस्तेमाल करेंगे। कागज की ये नलिका उसके सामने रखेंगे। आप प्रकाश के किरण बाहर आते देख पाएँगे। यदि हमने इसके सामने आईना रखा तो क्या होगा? आईना घूमते ही प्रकाश की किरणें भी सभी दिशाओं में परावर्तित हो गईं। ये आईना इरेजर से चिपकाकर हम नलिका के सामने रखेंगे।
यदि हमने दराज वाला एक छोटा कागज़ इस चौकोर नलिका के सामने रखा तो क्या होगा? प्रकाश की एक किरण प्रकाश के स्रोत से निकलती हुई देखी जा सकती है। अभी हम आईना घुमाएँगे और परावर्तित किरणों के स्वरूप को समझने का प्रयास करेंगे। एक दराज के स्थान पर हम दो दराजें भी बना सकते हैं और परावर्तन का स्वरूप और अच्छी तरह से समझ सकते हैं। आईने के स्थान पर चम्मच, इरेजर, कंचा, शार्पनर, नाप पट्टिका अर्थात स्केल आदि रोज़मर्रा के इस्तेमाल की जाने वाली वस्तुओं को रखकर यही प्रयोग करके देखें। क्या आप बता सकते हैं कि इन वस्तुओं में से कौन सी चीज़ प्रकाश परावर्तित करेगी? यदि हम रंगीन प्रकाश का इस्तेमाल करें तो क्या होगा? रंगों से कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है। किरण भी उसी प्रकार से परावर्तित होती हैं। अब यदि हमें मालूम है कि आईने द्वारा प्रकाश कैसे परावर्तित होता है तो क्या इन विविध परिस्थितियों में प्रकाश कौन सी दिशा में परावर्तित होगा, क्या आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं? हम आईना इस प्रकार से हिलाएँगे। अरबी वैज्ञानिक अल्हाज़ींजी ने अंधेरे कमरे में सूरज की छवि कैसे तैयार की जा सकती है, ये बताया। एक दीवार से बने एक छोटे छिद्र के माध्यम से प्रकाश की किरणों को गुजरने दिया, जिसके कारण सामने वाले दीवार पर एक छवि तैयार हो गई। अंधेरे कमरे को लैटिन भाषा में कैमरा ऑब्स्क्योरा कहा जाता है। इसके द्वारा सूरज, रास्ते, निसर्ग आदि का जिज्ञासावश अवलोकन किया गया। हम ए फोर कागज़ इस्तेमाल करके पिन होल कैमरा तैयार करेंगे। एक बाजू खुली रखकर इस प्रकार मोड़कर हम एक बक्सा बनाएँगे। पिन की मदद से एक और छोटा छिद्र बनाएँगे। कागज़ को अर्धपारदर्शक बनाने के लिए दूसरी ओर से थोड़ा खाद्य तेल लगाएँगे। हमारा पिन होल कैमरा मोमबत्ती के सामने रखेंगे। अभी कमरे में जो दिए हैं वे बंद कर देंगे। हम स्क्रीन पर मोमबत्ती की छवि देख पाएँगे। छवि के स्वरूप का बारीकी से निरीक्षण करने पर हमें दिखाई देगा कि वह सीधी नहीं, उल्टी छवि है। ऐसा क्यों हुआ? क्या इसके बारे में आप विचार कर सकते हैं? अपने शिक्षक और दोस्तों के साथ चर्चा कीजिए। एक छिद्र के स्थान पर यदि तीन छिद्र मौजूद हों तो आप क्या देखेंगे? इस कैमरा के द्वारा आप खिड़की की छवि भी देख पाओगे।
सारांश। हमने प्रकाश तथा प्रकाश के स्वरूप को जाना और ये स्वरूप जानने के लिए अनेक प्रयोग किए। हमने देखा प्रकाश सीधी रेशा में यात्रा करता है। प्रकाश सीधा आईना या चमकने वाली धातु जैसे पृष्ठभाग से परावर्तित होता है। अन्य अनेक पदार्थों द्वारा यह लिया जाता है। मोमबत्ती की प्रतिमा देखने के लिए हमने पिन होल कैमरा तैयार किया। कृति, आप ऐसे अलग-अलग प्रकार के क्रियाकलाप करके देखिए और खुद का भी एक क्रियाकलाप तैयार कीजिए। क्या आप प्रकाश के बारे में तथा प्रकाश का स्वरूप जानने के लिए मदद करने के लिए कुछ ऐसे प्रयोग की कल्पना स्वयं कर सकते हैं? प्रयत्न करके देखिए।